भोगी साजु होएं अब होगी बाप होई नसे बालियम कहisme घृंस कर दें उसे बापको बाप मानना पाप है नगनल मंदिर खाना देगा नगल कमाकर खाना पड़ेगक सबस्क्रातर के ही बाप अब करता है लेकिन पैसा जमा नहीं है तो इसके में हम लोग लक्ष्मी माता को कैसे खुश कर सकते हैं जो अक्रण होता है वो दखिन सही होता है अच्छा किसी के जो खराब निगेटी यह कुछ भी जो होता है वो दखिन जिसा सही आता है उसे तो बताना नहीं चाहिए लेकिन बता रहा हूं मैं कि एक कम पचास उसे खराब चीज भी भगेगी अल्रच्छिमी का आगवान होगा कुबेर महराज हमारे धन का आगवान करो हमारी बरक्कत करो अम्मुड के नहीं देखना है तो इसमें कुबेर जो है वो शंतुर्ष्ट होता है जब कुबेर संतुर्ष होगा तो अल्रच्मी हर मंदिर में नसेवाई जरूर होगी गांडव पिया जाएगा अब बोतल भी चलती है सिटी की शोर गुल से दूर इस सुनसान पहाड़ी इलाके में एक सिध बाबा रहते है जो शम्शान साधक है काली साधक है तो उन्हें ना सुनसान इलाके में रहना पसंद है और बाबा पॉरा पहारी इस तरफ से हम जाएंगे उपर और देखे यह जो रस्ता जाता है यह रस्ता जाता है शम्शान तक तो यह है एक शम्षान और शम्षान के ठीक ऊपर ही बाबा का घर है तो यहां से दिखाई नहीं देता है उनका घर लेकिन शम्षान के ऊपर जो पहार है वहां पर ही है तो बाबा ना शम्षान साधा के इसलिए शम्षान के पास ही यहां पर एक सुनसान जगा में रहते हैं त फिर हजारा पूजा पाठ कर लो, घर में कुछ समस्याए अन बन मन मुटा फैमिली मेंबर्स के बीच बना ही रहता है। तो ऐसे बहुत सारे सवाल है, मैं बस एक्जामपल दे रही है। तो इनका ना, कुछ बाबा के पास कुछ हल है की नहीं, जो हम खुद से घर में कर सके, हर कोई कर सके, तो यही सारे कुछ सवालों के जवाब या बाबा क्या सुझाव देते हैं, वहीं लेने के लिए आज हम बाबा के घर तक जा रहे हैं। तो पहारी उठना है उपर तक तो चलिए चलते हैं, आईए. बहुत उचा है पहार, और पूरा पत्थरों वाला रस्ता है, कच्छा रस्ता है मिट्टी वाला, तो मैं तो चल रही रही हूँ, आप भी चलिए मेरे साथ, और इन बाबा का नाम है लाल बाबा, लेकिन बाबा शम्शान साधक है, लेकिन बाबा ना नौन वेज खाते तो क्या नौन वेज चूते भी नहीं है, और शराब, गांजा यह सब बाबा कुछ यह खाते नहीं है, कि देखिए बहुत सारे ऐसे शम्षान साधक होते हैं जो गांजा फिर दारू पीते हैं तो यह सब बाबा नहीं करते हैं एक तम बहुती सीधा साधा सिंपल बाबा है मैंने एक वीडियो बनाय था तो उसका लिंक मैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में दे दू तो मैं थोड़ा हाफ रही हूं सास फुल रही है क्योंकि देखे वहां से हम लोग आये हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं पता नहीं बाबा घर में है की नहीं तो लगभग हम बाबा के घर तक आपोंचे है और देख रहे हो ना पूरा पहारी लाका है जंगल है चारो तरफ और चिरिया भी गाना गा रहे है एक सिकिन देखे वो है शमशान तो हम जो मतलब नीचे से मैंने आपको दिखाया था तो हम लोग अभी उपर आ चुके है लगभग और वो चोटा सा एक जर्णा है पहारी जर्णा तो इलाका ना पूरा सुनसान है शान्थ है बाबा ने फिसलन में हूब सकता रहा है बाबा पाता ने है कि नहीं चलते है और यह देखे एक छोटा सा मंदिर एंट्रेंस में यह बदा पूजा पाढ़ करते हैं साधना करते हैं तोаться में मंदिर है और आपैं का घर ओडर पहुंचने के लिए एक बिज को पाढ़ करना होगा तो पा भाव करते हम आप पहुंचे है बाबा की खर लेकिन बाबा के घर में और बीना पर्मेशन नहीं जाएंगे क्योंकि एक बुर लिखा हुआ है की बिना अंदर ना मना है तो सबसे पहले देखते हैं बाबा घर में है कि नहीं बाबा घर में है बाबा बाबा हाँ तो अभी हम है लाल बाबा के पास तो यह है लाल बाबा बाबा नमस्कार नमस्कार तो हम बाबा से कुछ कुछ ऐसे सवाल पूछेंगे जो मतलब हम दे टुडे लाइफ में फेस करते हैं जैसे बाबा मेरा पहला सवाल है कि देखिए हम लोग ना पूजा पाठ घर में करते हैं हजार पूजा कर लेते हैं लेकिन घर में फिर भी जो मन मुटाव है फैमिली मेंबर्स के बीच वो बना कि लिए कि हम खुच से घर में कुछ तोना, डूटका ऐसा रहा फिर सपेशल कुछ पूजा कर सकते हैं देखिए ऐक बात। आओ तो सबी घर में दिया बत्ति सब होती है अघर बत्ति लेकिन उसे कोई ज़्यादा नहीं होता है जह क्यों कूछ talkine क्यों अपलेक Sada qi vertical होता ह पानिम घोल देऊ और उसको भीता से बाहर तक शीटा देऊ उसे बहुत से बलाए भाग जाती है अच्छा घर से नेगटिवीटी दूर होता है यह भग जाएगी भग जाएगी नहीं लेकिन गुरुवार के दिन नमक डालना बहुत खराब है गुरुवार के दिन हाली डालना चाहिए हाली डाल करें पानी मशिटाओ उसे खराब चीज भगेगी और रचिमी का आगवान होगा और टोटा चपर में भी लाब होगा अच्छा मैं आप से बाबा वही बात पूछने वाली थी कि देखे हम लोग मेहनत करते हैं बहुत सारे लोग और पैसा भी आता है लेक लक्ष्मी माता को कैसे खुष कर सकते हैं देखो जमा एक बात और बटा दें इसे तो बटाना नहीं चाहिए लेकिन बटा रहा हूं मैं हुआ एक कम पचास कच्चा मिरचा लेना चाहिए मिर्चा जुभी कहा हुआ असामी से जुखा नहीं है उसमें इन इन उन्चास के उन्चास मिर्चा लेकर त्समें इसकामाला बना है अच्याओ को आमकी जड्म रखे आई किसी बार दिन इसा शनिवार मंगल बार ज्यादा अच्छा रहता है उससे यह बोलना है पेंड से कि कुबेर महराज हमारे धन का आगमन करो हमारी बरकत करो अच्छा अच्छा वर्चो का धर के उनकी जड़ में चले आप सीपा में आम की पेंड में जड़ में रखके चले अच्छा अच्छा तो इसमें कुबेर जो है वो संतुन होता है जब कुबेर शंतुन होगा तो लाच्छमी तो रुखे गहिंग हां यह बात तो यह हमें लगातार कितने दिनों करना है अरे एक दिन करने से बड़ा फैदा होता है अगर दिन कर दिया जया मुनदर मंगल जब और जदा लाब होता है नजब हम चाहे तो सप्तह में सउनी वार मैं मौझा जब आउए नाव के पेर में में नहीं नहीं है तो टाहिं कि आम के पेर में तो देखे-शाथा रहता है प्रेंट देना जाते हैं अए वता सभी परकाद हैं प्रदै rubbish से बाबा आपके रिति हम घर में मंदिल दिया चलाने के लिए रोज पूजा करने के लिए ज़ारं करने मोग होना महाँ पन्च मुट्कीय हनमान बना रखा है उसका मुध द captain कर दो कि छादा कर दो कर दृष्ट मंतर कर ऐसे आ continental इसे मोलता हाज वैश्थी और जब यूबित ए अधिये और स्हिछ तडिशलन मुध करता है जो तो वो फिर जो डखिन मुं करेगा तो तुरंट जादू असर होता है अच्छा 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 इसलिए जैसे महादेव का मुझती है उसका मुझत डखिन का रखो अच्छा आपको मालूब होना है यह जब राम लौकोष का जगडा हुआ था युद्ध तो राम हार गये पुरा परिवार हार गया तो कानपुर के उत्तर सायट में वास्रम बना हुआ है जहां सीटा जहीं ओजिनल अच्छा अजहां लौकोष ने एक शिलिंग बनाया है ब्राल शिलिंग है बहुत बड़ा मंदीर है और हां से थप थपाया है वह इसे का मुटा सब बने हैं लौक शक्तर जी का दख्षिन को होगा तो सब्त्र जल्दी परास्त हो जाएगा बहुत वह इव Whats रुट यह सक फुट बहुत है कोई जानता है लेकिन ज्यादा तर लोग दख्षिन को मुन करना भराप पाते हैं लेकिन उसमें हो जाता है बल खंडे स्वर बल खंडे का मडल जो जो सब्सक्ति होती है उसमें शक्ति विशेश होती और है पुर्टी में तो उससे ज्यादा असर होता है बाबा ऐसा बोल रहे है अच्छा बाबा देखे घर के जो में दर्वाजा होता है अच्छा बाब देता है तो आपको हिसाब से यह गलत है या पर क्या चीज को फिर नियुक्क्त कोई नैम्बू ज़ाला लगा दीता है मिच्चा मूलव तो कोई तो बोलता है खराब है और नहीं कुछ बोल लग लेकिन को जोशी बोलता है खराब है मेर्चा लगाया और खट्टा लगा दिया ख़राब होगा और सबसे बड़ इहां बाद तो यह है कि तो यह उसमें काला कपड़ा में बान ही दे इतना वाद तो वह जो भीतर जाएगी खराब चीज चाहिए साटान हो जादू हो जो खीच लेगा अपने सामिल कर लेगा भीतर नहीं जाने देगा लेकिन उसको एक महिने बाद फेंक देओ अगर नहीं तो वह एक महिने फेंगा तो वो फ्हुल करने लेक्स वाद देगा तो घर को Хांई करेंगी इसलिए ज़िए ज़ब फोल हो जाए उसको हटा देओ नहीं जाएगी उसको हटा दूसली जाए जांगा आजिए किट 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 होता है ना है your जी करने जट किट किट ठलम आज थ तो बाबा देखिए हम लोग हम लोग जो मतलब नॉर्मल लाइफ में कुछ पाथ वगेरा करते हैं या फिर मंत्र जबते हैं तो सब मतलब घर में शांती हो पैसा हो इस सब के लिए कौन सा मंत्र या फिर कौन सा पाथ हमें देनन दिन जीवन में सबसे बड़ा जो आदमी को सुख दुख देने वाला है वह नौ ग्रहो जैसे एक मुक्ष मंत्री है उसके बाद में पुलिस है तो जो पुलिस करेगी वह करेगी अच्छा करे तो बुरा करे तो बुरा करे तो उसमें मुक्ह मंत्री क्या कर रहा है कुछ नहीं जब जाड़ा कोई होता है तो मुक्ह मंत्री ध्यान देता है ने तो सब पुलिस जो कर रहा है कर रहा है अच्छा कर रहा है बुरा कर रहा है किसी प्रकार से जो नौग्रा है आदमी को सुख दुख देने वाले यही हैं इन कि पूजा करो कि इनकी पूजा नहीं करो गए तो कोई फाइदा नहीं है अधर दूसर एक बात और है इस पित्र नौ ग्रह से बड़ा पित्र है जिसने हमारा शरीज बनाया है अमर के तो चला गया है लेकिन हमारा क्या फर्द्य है उसको कुछ देना होगा जिससे कुछ लिया तो परमपरा विधान है तो जिस ने हमको जनम दिया हमारे माबाप मत वाली देखा हैं तो यह चैयरा अच्छा एक हुमारा हे दानं तवर है जैसे हमने हम कभी तो बिल्कता है कभी कभी धोंगी साधू भोगी बाप इनका भज़त लागए पाप क्या समझें धोंगी साधू होए अभोगी बाप होए नसे बाजिम घर धुन्स कर दे उस बाप को बाप मानना पाप है अच्छा मतलब कहने का उसको अगर अग्याकारी बनते हो तुम को बरबाद कर देगा अभी तो बरबाद ही चुआ है तो इसलिए उसे अग्यापलन करना उचित नहीं है अपने दिमा से काम लेओ अब देखो हमारे जो हिंडू में हिंडू मुसलमान जगडा होता रहता है तो इसलिए दोनों बगवास हम कह रहा है कि जो हमारे पुराने बुजर्ग लोग थे वह जो काटा बायके चले गये हैं उस काटा को निकाल और प्रेम से रहो दोनों ना मंदिर खाना देगा कमाकर खाना पड़ेगा मंदिर मर्जीर खाना नहीं देगा वह हमारी आत्मा के सांती के लिए हम बना रखाए चला हम असा लेकिन हर मंदिर में निसेता ही ज़रूर होगी, गान्भाव प्याज़ जाएगा। ये मंदिरमें परःगा पठस्ता बन चुकी है, इस्ट्ना बुरा काम है एकश्चा नसाहता हूसूरं हो बाता है। गान्या पीया अब फूंग से उगा दिया धूमा जूंठा धूमा है तो जब जूंठा धूमा आकास में जाएगा तो द्यूटर रहेगा क्या तो भागेगा विल्कुल सही बाद है कितना कमीना पन है जी हमारे दुखा असरम में है यहां बिल्कुल नशा बंदी है एक दम है अच्छा यह कोई बाबा अगर आएगा बोले गांजा देता है कि आडमी को बरबाद कर देता है जैसे शराब हो अब बात एक ही है सि Color अगर आदमी को बचना है है । नश आख सी बचे। और नसा सी बचना को सीधा है कि शजग hair छोड़ना है तो सराव जोड़ना है को जोड़ना है डू जुवार्ण जूदेयो छोड़ना है च्जूरिक नुकर श्जूदेश आघर लड़की तो बाबा आपने एक बार बताया था कि आप कितने सालों तक पत्तिया और सिर्फ फल ही खाया हुए थे नहीं कि तुल्सी पार तुल्सी पार तुल्सी पार्जी खाया जिस गाम गाव पूरा गाव तुल्सी खाली खाता है और जो आउटे शुने कि बाबा तुल्सी पार्जी खाली खाता है जो आपने एक मुझ खाना मुझकिल है अच्छा गिला नहीं जाएगा लेकिंगे नहीं जुक्टे से बहुत खाया तो यह तो पता बहुत तो नीम के पती खाके रहा को सब्सक्राइब कर दिंड़ कर दो एक पाइसा खटम हो गया तम नीम पती खाने लगा तो चलिए हम बाबा से अभी विदा लेते हैं और आपको वीडियो कैसा लगा जरूर कॉमेंट करके बोलना और अगर फ्यूचर में भी बाबा से कुछ सुझाव चाहिए तो हमें बोलना जो ऐसे सुझाव जो हम घर में खुद से कर सके जो बाबा ने बोला वैसा सुझाव बाबा जरूर देंगे जो हम खुद से अपने घर में कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को एन करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना और शेयर भी क झाल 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 झाल